नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S Government Exams Prep channel. दोस्तों, डेली Current Affairs में आज हम लोग डिस्कस करेंगे 17th ऑफ मार्च 2021 के न्यूज़पेपर से, जो कि जो कि आगामी परीक्षाएँ CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPOSI, banking sector and other state services exam, इन सभी के लिए यह यूजफुल होगी। तो दोस्तों आइए एक एक करके चर्चा करते हैं आज के नेशनल अफेयर्स में वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट। दोस्तों वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट जो कि दुनिया के सबसे प्रदूषित 30 शहरों में, यानी most 30 most polluted cities are in India 22, यानी भारत में 22 सिटीज ऐसी हैं जो टॉप 30 जो पोल्यूटेड सिटी हैं उसमें भारत के 22 शहरों के नाम हैं। इतना ही नहीं, दिल्ली दुनिया के सबसे ज्यादा प्रदूषित राजधानी शहरों की सूची में शीर्ष है, यानी not only this, Delhi is at the top of the list of most populated capital city of the world. This has been said that the World Air Quality Report 2020, यानी यह जो है वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 में यह बताया गया है कि रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि 2019 के मुकाबले 2020 में दिल्ली की जो एयर क्वालिटी है उसमें सुधार हुआ है, यानी इम्प्रूवमेंट हुआ है। But despite the improvement Delhi is at number 10 among the most polluted city in the world. तो इस तरह से आप देख सकते हैं सुधार के बावजूद भी दिल्ली दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में 10वें नंबर पे है। लेकिन राजधानी की, राजधानी शहरों की बात करें तो दिल्ली दुनिया का सबसे दूषित शहर है। भारत में प्रदूषण के मुख्य जो कारक हैं, जो मेन फैक्टर्स हैं, वह है transportation, burning fuel for cooking, power generation, industry, manufacturing work, burning of waste and burning of stubble from time to time. यानी दोस्तों जो भारत में प्रदूषण के जो मुख्य कारक क्या हैं, सबसे महत्वपूर्ण है अगर बात की जाए तो परिवहन है, भोजन पकाने के लिए ईंधन जलाना, बिजली उत्पादन, उद्योग धंधे, विनिर्माण कार्य, कचरा जलाना और समय-समय पर पराली जलाया जाना। आप लोग देखते हैं खासकर जो दिल्ली एनसीआर रीजन में जो स्टेट है, चाहे वह पश्चिमी यूपी हो, हरियाणा हो, पंजाब हो, तो इन सब क्षेत्रों में जब धान की खेती या खेती से बचे जो अवशिष्ट जब जला दिए जाते हैं तो उससे दिल्ली के ऊपर पूरा बादल छा जाता है। किसका? प्रदूषण का। तो ये सब बहुत महत्वपूर्ण कारक हैं और रिपोर्ट के अनुसार भारत के शहरों में जो पीएम 2.5 प्रदूषकों का सबसे बड़ा स्रोत जो है वह परिवहन है। यानी दोस्तों इसमें जो रिपोर्ट आई है, biggest source of pollution is transportation, परिवहन। इतनी ज्यादा गाड़ियां चल रही हैं जिसकी वजह से यह प्रदूषण फैल रहा है। और दिल्ली जैसे शहरों में आप देख सकते हैं कि वायु प्रदूषण की समस्या इतनी ज़्यादा है कि वहाँ पर लंग्स कैंसर सबसे ज़्यादा वहाँ पर लोगों को, जो पाँच साल का बच्चा है उसका जो है अगर तीस साल के व्यक्ति से जो अगर तुलना की जाती है तो उसका लंग्स काम कर रहा है। तो इतना ज़्यादा परेशानियाँ वहाँ पर हैं, खासकर यह मेट्रो सिटीज़ में। और रिपोर्ट में यह भी कहा है कि दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में भारत प्रमुखता से दिख रहा है और विश्व के सबसे प्रदूषित तीस शहरों में बाईस सोचिए भारत के ही हैं। दिल्ली के अलावा इक्कीस अन्य शहर जो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद, बुलंदशहर, बिसरख, जलालपुर, ग्रेटर नोएडा, नोएडा, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, आगरा, मुजफ्फरनगर, राजस्थान में भिवाड़ी, हरियाणा में फरीदाबाद, जींद और हिसार, फतेहाबाद, बंधवाड़ी, गुरुग्राम, यमुनानगर, ये सब शहर इसके चपेट में हैं और बिहार का मुजफ्फरपुर। तो ये इस तरह से ये सारे शहर दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में चीन का शेनजियांग है, ये भी ध्यान रखना, सबसे अधिक प्रदूषित शहर चीन का शेनजियांग है। उसके बाद शीर्ष दस में से नौ शहर अपने भारत के हैं, यानी पहले नंबर पे शेनजियांग है, कहाँ का? चीन का, ये भी फैक्ट याद रखिएगा। और दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में गाजियाबाद सेकंड रैंक पे, यानी शेनजियांग के बाद गाजियाबाद, उसके बाद बुलंदशहर, ये भी उत्तर प्रदेश का ही है, जलालपुर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ये सब यूपी के ही अंतर्गत आते हैं। तो इस तरह से इन शहरों में प्रदूषण का स्तर 2.5 पीएम के आधार पर मापा गया है। तो ये फैक्ट बेस्ड है, इसे ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं राज्यसभा पासेस एमटीपी बिल। दोस्तों Rajya Sabha the medical termination of pregnancy amendment bill 2020, यानी medical termination of pregnancy approve the amendment bill 2020, और यह बिल जो है लोकसभा में पिछले साल ही पारित हो चुका है। तो under this bill the maximum sanction for abortion has been increase from the current 20 week to 24 weeks, यानी पहले जो नियम था कि 20 सप्ताह हुआ करता था, अब इस अमेंडमेंट के तहत इसको 24 हफ्ते कर दिया गया है। तो राज्यसभा ने medical termination of pregnancy amendment bill को मंजूरी दे दी है और लोकसभा में पहले से ही यह पास कर चुकी है। इस बिल के तहत गर्भपात की अधिकतम मंजूर सीमा को मौजूदा 20 हफ्ते से बढ़ाकर 24 हफ्ते कर दिया गया है। और इस विधेयक को तैयार करने से पहले दुनिया भर के कानूनों का भी अध्ययन किया गया था। मंत्री के जवाब के बाद सदन ने विधेयक को ध्वनिमत से पारित कर दिया। इससे पहले सदन ने विधेयक को प्रवर समिति में भेजने सहित अन्य विपक्षी संशोधनों को भी नामंजूर कर दिया। वहीं सरकार की तरफ से लाए गए संशोधनों को स्वीकार कर लिया गया।
गर्भपात से जुड़े मौजूदा कानून की वजह से रेप पीड़ित या किसी गंभीर बीमारी से ग्रस्त गर्भवती महिलाओं को काफी दिक्कतें होती थी। तो डॉक्टर के हिसाब से अगर बच्चा जन्म देने से महिला की जान को खतरा भी हो तब भी उसका अबॉर्शन नहीं हो सकता था, और अबॉर्शन तभी हो सकता था जब प्रेगनेंसी 20 हफ्ते से कम हो। तो इस तरह से विशेष तरह की महिलाओं के गर्भपात के लिए गर्भावस्था की सीमा 20 से बढ़ाकर 24 सप्ताह करने का प्रस्ताव है। तो ऐसी महिलाओं को एमटीपी नियमों में संशोधन के जरिए परिभाषित किया जाएगा। इनमें जैसे दुष्कर्म पीड़ित, सगे संबंधियों के साथ और अन्य महिलाएं, दिव्यांग महिलाएं, नाबालिग भी शामिल होंगी। तो इस तरह से महिलाओं की सुरक्षा होगी। और साथ में एक बिंदु इसमें और भी याद रखेंगे कि मेडिकल बोर्ड की जांच में मिली भ्रूण संबंधी विषमताओं के मामले में गर्भावस्था की ऊपरी सीमा लागू नहीं होगी। मेडिकल बोर्ड के संगठक कार्य और अन्य विवरण कानून के नियमों के तहत निर्धारित किए जाएंगे। यानी प्रस्तावित संशोधन जो ये इसमें राज्यसभा लोकसभा में यह पारित हो गया, यह मौजूदा जो कानून 1971 में निश्चित शर्तों के साथ गर्भपात के लिए गर्भावस्था की ऊपरी सीमा बढ़ाने के उद्देश्य से कुछ धाराओं के तहत नए अनुच्छेद जोड़ना और सुरक्षित गर्भपात की सेवा एवं गुणवत्ता से किसी तरह का समझौता किए बगैर कड़ी शर्तों के साथ समग्र गर्भपात देखभाल को पहले से और अधिक शक्ति से लागू करना है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण विधेयक था, पारित हो गया कल राज्यसभा में। अब बढ़ते हैं दोस्तों फुलवा, ये है क्या? सीधे आ जाएगा कि ये है क्या, तो यह आलू की एक प्रजाति है, वो भी देसी प्रजाति है। यानी करीब 500 वर्ष पुरानी नॉन हाइब्रिड आलू की प्रजाति फुलवा की फसल 150 दिनों में होती है। कुछ बड़े किसान अपने इस्तेमाल के साथ ही बाजार में भी यह आलू उपलब्ध करा रहे हैं। फुटकर बाजार में सामान्य आलू 8 से 10 रुपए प्रति किलो है, जबकि फुलवा की बिक्री 20 रुपए और उससे अधिक हो रही है। और दोस्तों चीन जो है सबसे बड़ा आलू उत्पादक देश है, भारत का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। हालांकि दूसरे स्थान पर रूस था, भारत तीसरे पे था, अब भारत दूसरे स्थान पर है। इसी तरह से भारत में सबसे ज्यादा आलू उत्पादक राज्यों में उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और बिहार है, यह ध्यान रखेंगे। और फुलवा प्रजाति की आलू के कंद में लज्जत अधिक होती है, और जबकि शुगर की मात्रा इसमें जो है शुगर यह कम होता है, इसलिए यह कह सकते हैं कि it is beneficial for health. और केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है दोस्तों? तो शिमला में है। उसकी ओर से जारी मैगजीन के मुताबिक आलू का उद्गम स्थल यानी origin of potato is in Andes mountain. Andes पर्वत श्रृंखला कहाँ है? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में है एंडीज पर्वत श्रृंखला। तो दक्षिण अमेरिका के पेरू, यहीं पर चिली है, उसके ऊपर पेरू है, और बोलिविया के पास लेक टिटिकाका जो विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील है, world highest navigable lake is Lake Titicaca which is situated between Peru and Bolivia, यानी पेरू और बोलिविया की सीमा के बीच यह टिटिकाका झील स्थित है। एंडीज पर्वत में आलू का जो ओरिजिन है वो माना जाता है। और भारत में आलू सत्रहवीं शताब्दी के शुरू में पुर्तगीज व्यापारी लाए थे। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली के आलू प्रजनन केंद्रों में अब तक 66 उन्नतशील किस्मों का विकास किया गया है। यानी कह सकते हैं कि जो वेराइटी है 66 improved variety have been developed at the potato breeding centre of the Indian Agriculture Research Institute. ये कहाँ है दोस्तों? यह पूसा, नई दिल्ली में पूसा में स्थित है। The Phulwa variety of potato is native, यानी आलू की फुलवा प्रजाति यह देसी है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। कह सकते हैं कि स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी यह महत्वपूर्ण मानी जाती है, इसलिए ज्यादा लोग इसको पसंद करते हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। Portugal will support India as permanent member of UNSC, यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में स्थायी सदस्यता के लिए भारत की जो है सपोर्ट कर रहा है कौन? पुर्तगाल। और पुर्तगाल कहाँ है दोस्तों? तो यह यूरोपियन कंट्री है, यूरोप के कह सकते हैं कि पश्चिमी तट पर स्थित यह देश है जिसकी राजधानी लिस्बन है। Inter parliamentary union president Duarte Pacheco address Indian MPs in the central hall of parliament. तो अपने देश आए हुए हैं। During his speech he stressed on the inclusion of India as a permanent member of the security council of the United Nation. जैसे दोस्तों अभी वर्तमान में पांच परमानेंट मेंबर हैं और दस जो है अस्थायी सदस्य हैं, जिसमें अपना भारत भी दो साल के लिए चयनित हुआ है। तो भारत को इन पांच की श्रेणी में लाने की बात की जा रही है। पुर्तगाल ने भी समर्थन किया है। और ये पांच सदस्य कौन-कौन से हैं? अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन और चीन है। पांच सदस्य हैं जो स्थायी हैं। एक भारत को भी स्थायी सदस्यता के लिए बात की जा रही है। भारत पूरे विश्व के देशों का समर्थन जुटा रहा है। हालांकि जो है ये पांच सदस्यों में चार तो तैयार हैं, लेकिन चीन नहीं तैयार होता है स्थायी सदस्यता के लिए। तो लोकसभा अध्यक्ष हमारे कौन है? ओम बिरला हैं। उन्होंने भारतीय संविधान की एक प्रति भी दी इनकी इनको, दुआर्ते पशेको को। और देश में संसदीय परंपराओं की मजबूती के बारे में बोलते हुए बिरला ने कहा कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा कार्यशील लोकतंत्र है और भारत ने हमेशा विस्तारवाद और वैश्विक आतंकवाद के बारे में अपने विचार स्पष्ट तौर पर रखे हैं। दोस्तों आजादी के 74 ईयर के बाद भारत में लोकतांत्रिक परंपराएं और मजबूत हुई हैं। आम चुनाव के बाद सत्ता का सहज हस्तांतरण हमारी लोकतांत्रिक प्रतिबद्धताओं को दर्शाता है। तो आईपीयू के साथ जुड़कर हमें दुनिया की सर्वश्रेष्ठ परंपराओं को जानने और उन्हें अंगीकार करने में मदद मिलती है। दोस्तों, दुआर्ते पशेको पुर्तगाल के सांसद भी हैं। उन्होंने कहा कि भारत और पुर्तगाल के संबंध आज के नहीं हैं, 500 साल से ज्यादा पुराने हैं। हम एक दूसरे को सिर्फ दोस्त के तौर पर नहीं जानते, बल्कि हम भाई भाई हैं। दोस्तों, अंतर संसदीय संघ के अध्यक्ष दुआर्ते पशेको ने कहा कि भारत को संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य के तौर पर शामिल किया जाना चाहिए। पुर्तगाल इस प्रक्रिया में भारत का सपोर्ट करता है और उन्होंने कहा कि आईपीयू के अध्यक्ष के चुनाव के दौरान भारतीय यानी इंडियन पार्लियामेंट के समर्थन का निजी तौर पर उन्होंने धन्यवाद करने के लिए वह भारत आए हुए हैं। और दोस्तों, यहाँ मानचित्र में आप देख सकते हैं, यह इधर ये स्पेन है, इसकी राजधानी मैड्रिड है और ये पुर्तगाल है। यहाँ पे पोर्टो पोर्ट है या इसे वाइन पोर्ट के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों, हमारे भारत में अगर बात की जाए तो सबसे पहले पुर्तगीज ही आए थे। चौदह सौ अट्ठानवे में कालीकट पहुंचा था वास्को डी गामा। और दोस्तों देखिए कितनी अ-, मतलब अ-, अजीब बात है कि जो सबसे पहले आया था वह सबसे बाद में गया। 1961 में हम लोगों ने गोवा से मुक्त कराया था पुर्तगालियों को। आज भी बहुत सारे शहर व गोवा के स्थान पुर्तगीज के नाम पर ही हैं। भारत और पुर्तगाल के संबंध काफी अच्छे रहे हैं। पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है, इधर नॉर्थ अटलांटिक महासागर है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Britain will support India and America to stop China in the Indo Pacific region. दोस्तों, अभी तक क्वाड देश ने सम्मेलन किया जिसमें अमेरिका, जापान, भारत और ऑस्ट्रेलिया इंडो पैसिफिक रीजन पर सुरक्षा हेतु कोविड नाइनटीन एंड क्लाइमेट चेंज इन सब पर उन लोगों ने बात किया। इसके साथ साथ अब ब्रिटेन भी साथ में आ गया है चीन पर नकेल कसने के लिए। तो रणनीतिक रूप से ब्रिटेन जो है कह सकते हैं कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में अवसरों की राह खोलने और चीन के बढ़ते प्रभुत्व को रोकने के लिए अब ब्रिटेन ने भी ऐलान कर दिया है। यानी strategically it is an important region है इंडो पैसिफिक रीजन, और वह भारत और अमेरिका की तरह इस क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाएगा। इसके लिए ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन अप्रैल के आखिर में भारत भी आ रहे हैं। और दोस्तों, यूरोपीय संघ से ब्रिटेन के बाहर होने के बाद जॉनसन का यह पहला बड़ा अंतर्राष्ट्रीय दौरा है। पीएम के दौरे का यह ऐलान डाउन इन डाउनिंग स्ट्रीट ने किया और जॉनसन इस साल भारत के रिपब्लिक डे पर 26 जनवरी पर मुख्य अतिथि थे, लेकिन वहां पर कोरोना का नया स्ट्रेन आ जाने की वजह से वह नहीं आ सके, उनका दौरा टल गया था दोस्तों। तो इस तरह से ब्रिटेन की सरकार का कहना है कि यह आने वाले वर्षों के लिए सरकार की विदेश नीति की एकीकृत समीक्षा के हिस्से के रूप में हिंद प्रशांत क्षेत्र की ओर अपना ध्यान केंद्रित करेगा। और सरकार के अनुसार यह क्षेत्र बड़े स्तर पर दुनिया के भू राजनीतिक केंद्रों की अगुवाई करता है, यानी जियोपॉलिटिक्स।
जो सेंटर्स हैं उसका जो है लीड करता है। और ब्रिटिश, ब्रिटिश विदेश नीति के दस्तावेज में कहा गया है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र दुनिया का नया भू राजनीतिक केंद्र बनता जा रहा है। The British foreign policy document states that the Indo Pacific region is becoming the new geopolitical centre of the world. तो इस तरह से आप देख सकते हैं, चूंकि हिंद महासागर मैं पहले भी बता चुका हूं कि हिंद महासागर में जो कह सकते हैं कि एक एटी महान नामक ज्योग्राफर ने कहा था कि जो लहरों पे राज करेगा वो पूरे विश्व का निर्धारण करेगा, यानी अब समुद्रों पर जिसका आधिपत्य होगा वही शक्तिशाली देश कहलाएगा। यही कारण है कि हिंद महासागर को इस समय रत्न गर्भा कहा जा रहा है, स्टोर हाउस ऑफ मिनरल कहा जा रहा है, और पूरे विश्व की ललचाई निगाहें इस हिंद महासागर और प्रशांत महासागर की ओर है। तो चीन अपना जो है प्रशांत महासागर के साउथ चाइना सी में अपनी पूरी तरह से पकड़ मजबूत करते हुए हिंद महासागर की ओर भी बढ़ने का प्रयास कर रहा है। ऐसे में यह ताकतवर देश भारत को लेकर, चूंकि भारत को लिए बिना यहां नहीं रहा जा सकता, चूंकि हिंद महासागर पर तीनों ओर से भारत नजर रख सकता है, तो ऐसे में भारत की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है जियोपॉलिटिक्स ऑफ इंडियन ओशियन, यानी हिंद महासागर की भू राजनीति का जो केंद्र है वह हमारा भारत है। ऐसे में विश्व के शक्तिशाली और विकसित देश भारत की ओर आकर्षित हो रहे हैं और भारत को साथ लेकर, और यही मौका है भारत के पास भी कि चीन को पटकनी दे सके, और चीन को लगातार वह चाहे वह सामरिक दृष्टिकोण से, चाहे आर्थिक दृष्टिकोण से, चाहे कूटनीतिक दृष्टिकोण से, सभी पहलुओं पर चीन को लगातार भारत जवाब दे रहा है। तो ब्रिटिश विदेश नीति के दस्तावेज में यह भी कहा गया है, उल्लेखनीय है कि पिछले महीने जॉनसन पीएम नरेंद्र मोदी को कॉर्नवाल क्षेत्र में जून में होने वाले जी सेवन सम्मेलन में शामिल होने के लिए भी न्योता दिया है। ब्रिटेन ने इस सम्मेलन में भारत, दक्षिण कोरिया और ऑस्ट्रेलिया को मुख्य अतिथि राष्ट्र के रूप में आमंत्रित किया है। यह भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। और ब्रिटेन का जो मकसद है कि इंडो पैसिफिक रीजन में लोकतांत्रिक ताकत को मजबूत करने तथा साथ में चीन से निपटना है, क्योंकि पिछले कुछ वक्त से ब्रिटेन भी चीन से परेशान है। हांगकांग का मुद्दा हो चाहे कोरोना महामारी और ब्रिटेन के 5G नेटवर्क में चीनी कंपनी हुआवे का सक्रिय भूमिका न मिलने की वजह से चीन और ब्रिटेन के बीच भी काफी टेंशन चल रहा है। तो ऐसे में ब्रिटेन इन देशों के साथ आने की मुहिम छेड़ दिया है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। अब बढ़ते हैं Various national and international personalities in news में आज हम बात करेंगे M A Ganapathy appointed DG of NSG, यानी राष्ट्रीय सुरक्षा दल का इनको महानिदेशक बनाया गया है। Senior IPS officer M A Ganapathy was appointed as the director general of national security guard या team and Kuldeep Singh as a director general of central reserve police force CRPF. तो ये गणपति साहब हैं और यह जो है कुलदीप सिंह हैं। तो कार्मिक मंत्रालय की ओर से यह रिपोर्ट दी गई है। गणपति 1986 बैच के भारतीय पुलिस सेवा के यानी इंडियन पुलिस सर्विस के उत्तराखंड कैडर के अधिकारी हैं। At present time bureau of civil aviation security की यह डायरेक्टर जनरल भी हैं दोस्तों, और इनका जो कार्यकाल होगा 2024 तक के लिए होगा। और कुलदीप सिंह पश्चिम बंगाल कैडर के 1986 के आईपीएस अधिकारी हैं। वर्तमान में सीआरपीएफ के विशेष महानिदेशक हैं और इनका जो कार्यकाल होगा 2022 तक चलेगा। नेक्स्ट है दोस्तों पीके सिन्हा, बहुत ही चर्चित नाम है। इनके लिए जो है मोदी सरकार ने 60 वर्ष पुराने नियम को चेंज कर दिया है और ये हैं कैबिनेट सचिव रहे हैं, ऊर्जा सचिव रहे, बहुत सारे पदों पर रहे हैं पीके सिन्हा। यानी नरेंद्र मोदी के प्रमुख सलाहकार पीके सिन्हा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अभी कारण नहीं पता चल रहा है कि किस वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया है। तो 2019 में उन्हें पीएम मोदी का ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी नियुक्त किया गया था। बाद में नृपेंद्र मिश्रा ने प्रधानमंत्री के मुख्य सलाहकार पद से इस्तीफा दिया तो पीके सिन्हा को यह जिम्मेदारी मिली। और पीके सिन्हा 1977 बैच के रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं। पीके सिन्हा के पास प्रशासनिक अनुभव बहुत लंबा है। 2014 में जब नरेंद्र मोदी पीएम बने थे तो पीके सिन्हा ऊर्जा मंत्रालय में बतौर सचिव तैनात थे। पीके सिन्हा पॉलिसी और प्रोजेक्ट को लेकर प्रधानमंत्री को सलाह दिया करते थे और देश के अहम प्रोजेक्ट में क्या स्थिति है, उसका काम किस तरह पहुंचा, बेवजह देरी के कारणों के बारे में भी वे पीएम को सूचित करते थे। और पीएम मोदी उन्हें ऊर्जा सचिव के पद पर बनाए रखा और ऊर्जा सचिव के पद पर पीके सिन्हा के काम से प्रभावित होकर पीएम मोदी ने 2015 में उन्हें कैबिनेट सेक्रेटरी बना दिया दोस्तों। और कैबिनेट सेक्रेटरी यह जो है आईएएस अधिकारी में सबसे वरिष्ठ काडर होता है पोस्ट का, तो लोग इसके वहां पर पहुंचने के लिए बहुत टाइम लगता है। और जबकि इनका कार्यकाल 2017 में समाप्त होने वाला था, लेकिन उसे एक साल के लिए आगे बढ़ाया गया। और हालांकि सरकार चाहे तो सेवा में विस्तार दे सकती है, लेकिन तीसरी बार 3 महीने के लिए पीके सिंह को एक्सटेंशन दिया गया और इसके लिए सरकार ने 60 साल पुराने नियम बदले थे। तो इस तरह से जो अखिल भारतीय सेवा नियम 1958 के मुताबिक कैबिनेट सचिव का कुल जो कार्यकाल होता है वो 4 साल का होता है, 4 ईयर का टेन्योर होता है।
मोदी सरकार ने उसे बदलकर कैबिनेट सेक्रेटरी के तौर पर पीके सिन्हा को तीसरी बार, सोचिए, विस्तार किया था। तो इस तरह से सिन्हा के नाम सबसे लंबे समय तक कैबिनेट सचिव रहने का रिकॉर्ड भी जुड़ गया। और कैबिनेट सचिव जो सिन्हा जी ने जीएसटी कानून को तैयार करने में भी काफी अहम भूमिका निभाई थी। ऐसा माना जा रहा है कि दिल्ली या पुदुचेरी का उन्हें लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया जा सकता है। नेक्स्ट है बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचार। इसमें हम बात करेंगे हारून इंडिया वेल्थ रिपोर्ट की। तो कोरोना संकट के बावजूद भारत में करोड़पतियों की संख्या बढ़ी है। There are 4.12 lakh millionaires in India, यानी दोस्तों एक चार दशमलव एक दो लाख मिलियनरीज यानी लाख करोड़पति बने हैं। तो हारून इंडिया वेल्थ रिपोर्ट में यह बात कही गई है। इसके मुताबिक देश में मुंबई सबसे अधिक करोड़पतियों की संख्या वाला शहर है, जबकि करोड़पतियों की संख्या के मामले में देश की राजधानी दिल्ली दूसरे स्थान पर है। तो according to report Indian millionaires prefer to invest in share and real estate, यानी रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय करोड़पति शेयर और रियल एस्टेट में निवेश करना पसंद करते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक भारत के इन करोड़पतियों के पास कम से कम सात करोड़ रुपए की संपत्ति है, जबकि इनकी औसत संपत्ति एक हजार करोड़ रुपए है। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक देश के कुल करोड़पतियों में 70.3 फीसदी शीर्ष दस राज्यों में रहते हैं, यानी शहरों में मुंबई, दिल्ली जहां पहले और दूसरे स्थान पर है, वहीं राज्यों में महाराष्ट्र 56,000 करोड़पतियों के साथ पहले स्थान पर है, जबकि उत्तर प्रदेश में 36,000 करोड़पतियों के साथ दूसरे स्थान पर है। तो राज्यों में तमिलनाडु में 35,000 की संख्या के साथ तीसरे स्थान पर, कर्नाटक 33,000 के साथ चौथे स्थान पर एंड गुजरात 29,000 के साथ पांचवें स्थान पर है। तो ये भी आंकड़े हैं, इन्हें ध्यान रखेंगे। और रिपोर्ट के अनुसार मुंबई में 16,933 करोड़पति परिवार हैं, जो देश के कुल सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में 6.16 फीसदी का कंट्रीब्यूशन करते हैं। इसके बाद दिल्ली में 16,000 फैमिली हैं, जो कुल जीडीपी का 4.94 फीसदी का योगदान करते हैं। इसके बाद शहरों में दस हजार करोड़पति परिवार के साथ कोलकाता तीसरे स्थान पर थी। ये भी फैक्ट याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रिपोर्ट के मुताबिक इन करोड़पतियों की लग्जरी कारों के मामले में मर्सिडीज पहली पसंद है। इसके बाद बीएमडब्ल्यू और जगुआर का स्थान आता है। वहीं स्पोर्ट कारों में लैम्बोर्गिनी पहली पसंद है। इसके बाद पोर्शे, आस्टन मार्टिन का स्थान आता है। घड़ियों के मामले में रोलेक्स इनकी पहली पसंद है। ज्वेलरी के मामले में तनिष्क इनका लग्जरी ब्रांड है। इसी तरह से होटलों के मामले में ताज पहली पसंद है, मैरियट दूसरी पसंद है। तो हारिन की रिपोर्ट के अनुसार करोड़पतियों को लुभाने में भारत की H D F C bank सबसे आगे है। इसके बाद आई सी आई सी आई बैंक का स्थान है, जबकि जीवन कंपनियों में भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी इनकी पहली पसंद है। एयरलाइंस के मामले में एमिरात एयरलाइंस इनकी पहली पसंद है, वहीं सिंगापुर एयरलाइंस दूसरे और एतिहाद तीसरे स्थान पर है। तो ये फैक्ट बेस्ड है, इसे भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों पुस्तकें और पुरस्कारों में फेमस बुक्स। तो यह जो है दस किताबों के नाम दिए हैं, इनको याद रखिएगा। लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग, यह वेंकैया नायडू की पुस्तक है। तो वेंकैया नायडू वर्तमान में हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं। तो इस पुस्तक में उपराष्ट्रपति ने अपने दो वर्षों के कार्यकाल का उल्लेख किया है। दूसरी है the book of gutsy women, Hillary Clinton और उनकी पुत्री चेल्सी क्लिंटन की यह पुस्तक है। इसके बारे में भी क्लिंटन का नाम तो सुना ही होगा, अमेरिका के राष्ट्रपति, और इनकी जो हिलेरी क्लिंटन है पूर्व विदेश मंत्री भी रही हैं, तो उनकी पुत्री चेल्सी क्लिंटन की पुस्तक है the book of gutsy women. तो इस पुस्तक में सौ से अधिक साहसी महिलाओं का उल्लेख किया गया है। और तीसरी जो है Chandrashekhar the last icon of ideological politics, ये इसके लेखक हैं हरिवंश एंड रवि दत्त वाजपेयी। दोस्तों यह जो है नरेंद्र मोदी जी ने इस पुस्तक का विमोचन किया था। तो हरिवंश मौजूदा समय में राज्यसभा के उपसभापति हैं। इस पुस्तक में पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर की राजनीतिक यात्रा और उनके विचारों का उल्लेख है। और चौथी पुस्तक है Saraswati civilization a paradigm shift in ancient Indian history, major general GD Bakshi, इनका नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा। यह जो है पुस्तक, तो मेजर जनरल जीडी बख्शी की पुस्तक सरस्वती सिविलाइजेशन, यह जो है इस पर इन्होंने सरस्वती नदी के इतिहास के साथ साथ भारत के इतिहास पर प्रकाश डाला है। और पांचवी पुस्तक है Indo Pak relations beyond Pulwama and Balakot, तो इसको यूवी सिंह ने लिखा है। तो इसमें एयर स्ट्राइक पर भी प्रकाश डाला गया है, पुलवामा हमला और बालाकोट में हुई एयर स्ट्राइक पर भी प्रकाश डाला गया है। और इसके बाद छठवीं जो पुस्तक है रिसर्जेंट इंडिया, यह बिमल जालान जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर जनरल रह चुके हैं, उनकी पुस्तक है। और lessons life taught me unknowingly, यह जो है अनुपम खेर की पुस्तक है। My life my mission Guru Swami Ramdev और उदय माहुरकर ने मदद की है। यह गुरु स्वामी रामदेव की एक तरह से आत्मकथा है। Cricket world cup the Indian challenge Ashish Ray की पुस्तक है। Every vote counts the story of India's elections Naveen Chawla, ये मुख्य चुनाव आयुक्त भी रहे हैं, इनकी पुस्तक है। तो इस तरह से ये दसों पुस्तक को याद रखिएगा, काफी चर्चित पुस्तकें हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों खेल समाचारों में। Murali Sreeshankar qualifies for Tokyo Olympic. दोस्तों भारत के लंबी कूद यानी लॉन्ग जंप के खिलाड़ी हैं मुरली श्रीशंकर ने पटियाला में फेडरेशन कप सीनियर राष्ट्रीय एथलेटिक्स चैंपियंस में 8.26 मीटर के राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया है। और लंबी कूद में ओलंपिक क्वालिफिकेशन का जो स्तर है वह 8.22 मीटर का होना चाहिए था और ये 8.26 कर दिए हैं। तो इस तरह से यह टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर गए हैं। दोस्तों एथलेटिक्स में इससे पहले भारत के लिए पैदल चाल में 5 पुरुषों की 20 किलोमीटर स्पर्धा में केटी इरफान, संदीप कुमार, राहुल रोहिला, महिलाओं की 20 किलोमीटर स्पर्धा में भावना जाट, प्रियंका गोस्वामी, इसी तरह से भाला फेंक में दो दिग्गज नीरज चोपड़ा, शिवपाल सिंह के अलावा अविनाश साबले 3000 मीटर स्टीपल चेज में और फोर इंटू फोर हंड्रेड मिश्रित रिले टीम ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, let us talk about some important fact में आज हम बात करेंगे केरल की। केरल जो है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में प्रथम स्थान पर है, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। केरल मालाबार कोस्ट अगर हम बात करें तो सबसे पश्चिमी कोस्ट पर मालाबार, यहीं पर मानसून का आगमन होता है। तो केरल में नदियां जो बहती हैं, पेरियार, भारतपुझा, पंबा, चलकुडी, कल्लड़, ये सब नदियां बहती हैं दोस्तों। तो केरल इसको गॉड्स ऑन कंट्री कहते हैं, यानी ईश्वर का अपना घर इसको कहा जाता है। तो इसके उत्तर में कर्नाटक, पूर्व में तमिलनाडु, दक्षिण में हिंद महासागर तथा पश्चिम में अरब सागर भी मानचित्र में हम बताएंगे एक एक करके। तो यहाँ की राजधानी तिरुवनंतपुरम है, यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी तिरुवनंतपुरम है। जनसंख्या 3 करोड़ 34 लाख है और पॉपुलेशन डेंसिटी 860 है। तीसरे स्थान पर है, हाँ, पहले स्थान पर बिहार है, दूसरे पे पश्चिम बंगाल है और तीसरे पे केरल है और चौथे पे उत्तर प्रदेश है, पांचवें पे हथि-, हरियाणा है। पॉपुलेशन डेंसिटी में याद रखिएगा। क्षेत्रफल अड़तीस हजार आठ सौ तिरसठ यानी thirty eight thousand eight sixty three square kilometre. यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स 14 है, ऑफिशियल लैंग्वेज मलयालम है। फॉर्मेशन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के इस जो है गवर्नर हैं और पिनाराई विजयन मुख्यमंत्री हैं और चुनाव यहाँ होने वाले हैं। दोस्तों विधानमंडल यहाँ पर यूनिकैमरल है, एक सदनी। विधानसभा की सीटें 140 हैं लेजिस्लेटिव असेंबली एंड राज्यसभा की 9 सीटें हैं, लोकसभा की 20 सीटें हैं। और यहाँ का जो हाई कोर्ट है वो कोच्चि है। राजकीय पशु हाथी है, elephant, Indian elephant, great Indian hornbill राजकीय पक्षी है। राजकीय वृक्ष कोकोनट है, नारियल, सबसे ज़्यादा नारियल का उत्पादन यहीं कासरगोड में ही सेंट्रल कोकोनट रिसर्च इंस्टीट्यूट है। गोल्डन शावर पेड़ फूल जो है स्टेट फ्लावर है। साक्षरता दर में केरल सबसे अधिक है, ये ध्यान रखिएगा। और सेक्स रेशियो में भी 1084 अपान थाउजेंड, यानी 1000 पुरुषों पर यहाँ एक हजार चौरासी महिलाएं हैं। और यहाँ पर नेशनल पार्क जैसे पेरियार नेशनल पार्क, वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य, साइलेंट वैली, शांति घाटी, यहाँ पर सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी पाया जाता है। दोस्तों इस तट को मालाबार कोस्ट कहते हैं, याद रखना। और इसी तट के सहारे मानसून भारत में आगमन करता है। तो एक जून को केरल के तट से टकराता है मानसून। इधर तमिलनाडु है, ऊपर कर्नाटक है, यह अरब सागर है, दक्षिण में हिंद महासागर है। तो यह ध्यान रखेंगे। चौदह जिले कासरगोड में बताया था, सेंट्रल कोकोनट रिसर्च इंस्टीट्यूट है। पलक्कड़ यह भी चर्चा में आ गया है, यहाँ पे से मेट्रो मैन चुनाव लड़ेंगे। ई श्रीधरन का नाम सुना होगा, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किए हैं। तिरुवनंतपुरम से शशि थरूर यहाँ से सांसद हैं, वायनाड से राहुल गांधी सांसद हैं। यहाँ पर देख रहे हैं माहे है, यह पुदुचेरी का एक जिला है माहे, और यह भारत का सबसे अधिक सेक्स रेशियो वाला डिस्ट्रिक्ट है, लिंगानुपात वाला जिला है, 1176 अपान थाउजेंड, यानी सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला भारत का कौन सा है? माहे। और यह किसका पार्ट है? पुदुचेरी का। यही कोझिकोड है और कोट्टायम है, अलपुजा है। और यहाँ पर जो राजधानी, जो नदियां बहती हैं, भारत पूजा, पेरियार, पंबा नदी, ये सब महत्वपूर्ण नदियां हैं। दोस्तों यह इलायची के उत्पादन में इसका प्रथम स्थान, यहाँ कार्डेमम हिल भी है, आगे वाले मानचित्र में आप देखेंगे तो यहाँ पर दिखेगा। तो ये कार्डेमम हिल जो है, कार्डेमम यानी इलायची की पहाड़ियां कहा जाता है। तो यहीं पर सेंट्रल कार्डेमम रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है। इदुक्की जिला सुना होगा, याद रखना, इदुक्की जल परियोजना भी है। इदुक्की जो है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट भी है। इदुक्की के मयिलादुमपारा में सेंट्रल कार्डेमम रिसर्च इंस्टीट्यूट भी स्थित है, तो ध्यान रखेंगे। और केरल को मसालों का घर भी कहा जाता है। कोच्चि जो है यहाँ का सबसे महत्वपूर्ण पोर्ट है। यहाँ वेम्बानाड लेक, अष्टाईमुडी लेक है, ये महत्वपूर्ण झील है। वैसे तो पेरियार लेक भी है, काक्की लेक भी है, लेकिन यह दोनों कई बार आप लोगों की परीक्षाओं में आई हैं। और दोस्तों केरल में लैगून झीलों को कयाल कहा जाता है। क्या कहते हैं? कयाल कहा जाता है। तो इस तरह से ये सारे पॉइंट याद रखिएगा। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में है मुकुंद माधव, अमरजीत सिंह बल्लू, सूरज उपाध्याय, रुपिंदर कौर, ज्ञानोदय, अजय सिंह, तोहफा शबा तस्कीन, मुस्कान हरुण शेख, संस्कृति कुमारी, एंजल मिश्रा, सिद्धांत बादल, ओम प्रकाश, निधि राठौर, खेतेश मंसूरिया। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। मुस्कान हरुण शेख ने पूछा है कि आईएएस के लिए क्या तीन साल लग जाते हैं? जो टाइम जैसे देखिए यूपीएससी, यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग, यह भारत की सबसे महत्वपूर्ण परीक्षा है। तो इसमें जो टाइमिंग की अगर बात की जाए तो देखिए टाइमिंग एक तो सबसे महत्वपूर्ण है। जैसे मान लीजिए कि जो लोग बेस है तो दो साल बहुत काफ़ी है कह सकते हैं, यानी एक साल आप कोचिंग ट्यूशन जो भी ले रहे हैं, इन इंस्टीट्यूशन से जुड़े हुए हैं, तो एक साल तक आप कोचिंग करते हैं और एक साल तक आप खुद रिगरस स्टडी करेंगे, तब जाकर ये पूरा कंप्लीट पैकेज होगा और दूसरे साल के बाद आपका रिजल्ट निकलने लगेगा। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन में। According to the World Air Quality Report 2020, how many polluted cities are there in India among the world's 30 most polluted cities? यानी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 के अनुसार दुनिया के सबसे प्रदूषित 30 शहरों में से कितने शहर भारत में हैं? 18, 20, 22 एंड 24। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under the Medical Termination of Pregnancy Amendment Bill 2020, the maximum sanction for abortion has been increase from the current 20 weeks to how many weeks? यानी जो वर्तमान 20 सप्ताह का कितना सप्ताह बढ़ाकर कर दिया गया? 21 सप्ताह, 22 सप्ताह, 23 सप्ताह या 24, यानी 24 वीक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has the first place in potato production? यानी आलू के उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? Bengal, Uttar Pradesh, Bihar and Gujarat. Next question है, what is the capital of Portugal? पुर्तगाल की राजधानी क्या है? लिस्बन, वार्सा, मैड्रिड और पेरिस। दोस्तों ये चारों राजधानियां हैं, इसमें से एक फ्रांस की है, एक स्पेन की है, एक पोलैंड की है और एक पुर्तगाल की है। अब आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the Director General of National Security Team या एनएसजी? तो एनएसजी के महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? Kuldeep Singh, M A Ganapathy, P K Sinha, Rajnikant Mishra. Next question है, according to Hurun India Wealth Report, which city has the highest number of millionaires in the country? यानी हारून इंडिया वेल्थ रिपोर्ट के मुताबिक देश में सबसे अधिक करोड़पतियों की संख्या वाला शहर कौन है? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई या हैदराबाद? दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has written the book Listening, Learning and Leading? इसके लेखक कौन है? Vimal Jalan, Venkaiah Naidu, major general GD Bakshi या नवीन चावला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Murali Sreeshankar is related to which sport that has qualified for Tokyo Olympic? जो कि टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर गए हैं। वह लॉन्ग जंप में है, रेसलिंग में है, बॉक्सिंग या भाला फेंक, इसमें आपको बताना है। नेक्स्ट है, in which state is Periyar National Park located? Kerala, Tamil Nadu, Telangana, Tamil Nadu and Maharashtra. Next question है, वेम्बानाड एंड अष्टाईमुडी लेक किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश या केरल? तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर ज्यादा से ज्यादा लोग दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का भी यह क्लास आपको अच्छी लगी होगी। और दोस्तों अच्छी लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें, क्योंकि उससे आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा और तुरंत आप न्यूज देख सकेंगे। थैंक यू दोस्तों।